हेलो दोस्तों, इस video में आपको बताऊंगा Nokia 5.1 Plus के चार्जिंग सेक्शन के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, ये सब पत्ता है हमारा जो जो यहाँ पे चार्जिंग जैक है, और ये हमारी रेड कलर से बी बस की सप्लाई, और ये दो लाइन हमारी डी एम डी पी। तो ये हमारे डाटा माइनस और डाटा प्लस की सप्लाई है। और ये जो देख सकते हैं हमारा जो कि ये चार्जिंग का प्लस पॉइंट होता है, ये वाला बी बस फाइव वोल्ट, तो यहाँ पे इतने पॉइंटों पे आ रहा है। और हमारा डी एम डी पी की सप्लाई ये वाली दोनों। तो अब मेन मदरबोर्ड पे आपको दिखाता हूँ कि जो हमारा मेन मदरबोर्ड होता है, तो ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको फाइव वोल्ट चेक करना है, ये वहाँ पे, और यहाँ पे एक रिंग दी हुई इसके टेस्ट पॉइंट। इसके बाद ये यहाँ पे आता है और यहाँ से निकल कर सीधा फिर उसके बाद हम इसको यहाँ से जंपर उठा सकते हैं यहाँ तक। फिर इसके बाद एक कैपेसिटर है, उसके बाद इस आईसी के इस पॉइंट पे आ जाता है। और ये हमारा बी पी एच पावर का वोल्टेज, इसको भी आपको चेक करना है। और ये हमारे यहाँ से आउटपुट हो रहा है, कैपेसिटर लगा है इसके बगल में, और एक यहाँ पे टेस्ट पॉइंट, और इसके बाद बैटरी कनेक्टर के प्लस पॉइंट पे आ जाता है हमारा जो आउटपुट की सप्लाई होती है 4.2 या 3.7। और ये हमारी आईडी लाइन, यहाँ पे एक रजिस्टर है इसकी लाइन में, और ये लाइन मिसिंग होने पे आपका चार्जिंग एरर आएगा, तो इसको भी आपको चेक करना है आईडी लाइन। तो आईडी लाइन हमारी ये सीपीयू से आ रही है, देख सकते हैं। और जो हमारा यूएसबी का डाटा माइनस डाटा प्लस, ये भी हमारा सीपीयू के अंदर ही जा रहा है, ये वाला सप्लाई देख सकते हैं। तो इसके बीच में कोई कंपोनेंट है या नहीं, तो इसके बीच में कोई कंपोनेंट नहीं है, ये रिंग पे आप सप्लाई जीआर ले सकते हैं दोस्तों। Thank you.